आज की प्राते सबा है तीन अगस्त उन्निस सौर सट देहद का बाप बैठ बेहद के बच्चों को समझाए रहे हैं समझने वाले दुनिया भी हद के बच्चे नहीं है जो इस जिस्मानी स्टेज में बैठी हूँ और समझाने वाला बाप भी हद का नहीं है बेहद का बाप अर्थात पांसो शास क्रोड मनुश्य सेश्टी का बाप जिसमें रूहानी बाप आया हुआ है जो सभी रूहों का बाप है वो बैठ समझाए रहे हैं जैसे बाप समझाते हैं वैसे ही बच्चों को बैठ समझना चाहिए कैसे बाप रूहानी स्टेज में इस्थितो कर समझाते हैं तो बच्चों को भी रूहानी स्टेज में रह करके सुनना चाहिए परन्तो माया तो बड़ी दुस्तर है माया आत्मा विमनी स्टेज में टिकने नहीं देती है घड़ी घड़ी देवान में लाती है ऐसे अपन को ज्योति बिंद स्वरूप आत्मा समझने नहीं देती है बाप तो देखते हैं ये साहब जादी और साहब जादे बैठे हुए है साहब है ना और वो साहब तो एक ही है सिख लोग गाते भी हैं जब साहब को तो सुख मिले और और का नाम का जाप करेंगे तो सुख नहीं मिलेगा क्यों नहीं मिलेगा कि और और सब देभान में रहने वाले हैं साब आकरीन दुख दाई साबित होते हैं एक ही साहब है जो सदासिव कहा जाता है सदैव कल्यान कारी है कभी भी दुख देकर किसी का कल्यान नहीं करता है तो साहब को जपो वो तो कहते हैं नाम को जपो वो नहीं जानते हैं कि नाम का आधार काम होता है जो जैसे काम करता है वैसा वैसा बक्ति मार्ग में उसका नाम जपा जाता है रावन रुलाने का काम करता है तो रावैते लोकान रावन कहा जाता है राम हर एक की मन बुद्धी को रमन कराने का काम करता है बुद्धी रमन करती है खेल करती है प्रसन्न होती है इसलिए उसको राम कहा जाता है कहते भी है रम्मिते योगिनो यस्मिनीति राम योगी बच्चे ही उसकी याद में रमन करती है तो अभी तुम बच्चे साहब जादे हैं और साहब जादिया हो फिर भविश्य में साहजादे और साहजादिया बनाने के लिए बाप आए है बाप किसलिए आए है साहजादा बनाने के लिए आए है साह होगा तो साहजादा भी होगा साहजादे भी अभी होगी बाप कहते हैं सेवादारियों का काम होता है सेवा करना साब की सेवा करने वाले हो सारी दुनिया की सेवा करने वाले हो क्योंके बाप तुमारा ओविदेंट सर्वेंट बन करके आया हुए जो सेवादारी होते है वो बड़े निर्मान चित्र होते है बक्ति मार्ग में भी कहते है सबते सेवक धर्म कठोरा सेवक का धर्म साथ से ज़्यादा कठोर होता है मालिक की बातों को भी सुनता है जरप को भी सुनता है और उसकी सेवा भी करता है तो तुम सेवादारी ब्राह्मना भी समझो साह और साह जादे नहीं समझना हां साह बजादे हो फिर तुम बविश्य में प्रिंस और प्रिंसिस बनने वाले हो यहां तुम आए ही हो यह प्रिंस और प्रिंसिस बनने के लिए कि यह पक्का निश्चे रहे कि हम साहब के बच्चे और बच्चियां है यह बात भी याद रहे तो बड़ी खुशी चड़ी रहे अपार सो के किस जन्म के लिए मिलने वाले हैं परंतु करम भी फिर ऐसे करने चाहिए साहब देखते हैं कि इनके करम कैसे हैं जो सेष्ट करम करते हैं वो ही साहजादे और साहजादे साहजादियां बनते हैं परंतु बाप देखते हैं कि अभी ऐसे करम नहीं कर रहे हैं दे अविमान में आकर कोई नो कोई स्रीमत के विपरीत करम कर लेते हैं तो फर ऐसे विपरीत करम करने वाले साहजादे और साहजादिया नहीं बन सकेंगे फिर क्या बनेंगे फिर जाकर के प्रजा में दास दासियां बन पड़ेंगे अपने अपने कर्मों के अनुसार ही जन में लेते हैं बुद्धी में सबैब ये याद रखो कि अभी हम साहजादे और साहजादिया है फिर हम बविष्य में साहजादे और साहजादिया बनेंगे अच्छी तरह से बुद्धी में रखना चाहिए कि हम बैगर टू प्रिंस बनने वाले है बैगर उसको कहा जाता है जिसके पास कुछ भी न हो घर भी न हो पद भी न हो मान मर्तबा कुछ भी न हो ऐसे बेगर बनेंगे इश्वरी ये सेवा में आपने को अरपन करेंगी तो तुम प्रिंस पंस बन जावेंगे अभी भारत भी बिखारी है ना तो जो भारत अभी बिखारी है वो भविश्य में प्रिंस बनने वाला है किस समय की बानी है है अर्षट की अर्षट के लिए बोला भारत अभी बिखारी है फिर गोशना की कि भारत फुल बैगर टु फुल प्रिंस बनने वाला है कब के लिए गोशना की दस वर्ष की गोशना की 66 में कि 10 वर्ष में भारत क्या बन जावेगा लक्षवियान के चित्र में घोशना जी हुई है ने नीचे वो लक्षवियान का चित्र कब बना था संच्याशट में तैयार हुआ था उस समय वो घोशना छाप दी गई मुरलियों में भी बोला गया ज्यानामत पत्रिका में भी छपाया गया तो इसारा देते हैं कि जो भारत बैगर बन जाता है उस भारत को बाप आकर के बैगर टू प्रिंस बनाते हैं ये बाप का फाइव इयर प्लान शुरू होता है 76 से 77 को संपूनता बर्ष मनाया गया संपून बैगर तो संपून प्रिंस बन जाता है अगर एश्वरिय सेवा में संपून बैगर नहीं बनता ये बात सभी ब्राह्मनों के लिए लागू होती है तो फुल प्रिंस भी नहीं बन सकता जितना जितना जो जो बैगर बनेंगे उतना उतना प्रिंस बनेंगे कोई तो सत्युक्याद में ही प्रिंस बनेंगे और एक्टीस जन्म लगातार प्रिंस बनती रहेंगे राजाई घराने में जन्म लेते रहेंगे परन्तो हर जन्म में तो कोई राजा बनना सके कोई फिर ऐसे भी होंगे जो त्रेता के अंत्यम जन्म में जाकर के प्रिंस बनेंगे वो भी कोई जरूरी नहीं है कि प्रिंस बनने के बाद फिर राजा बने प्रिंस प्रिंसिस बहुत होते हैं और राजाएं थोड़े बनते हैं, तो तुम जानते हो, कि बारत अभी बैगर टू प्रिंस बनने वाला है, तो बाप देखते हैं, कि कोई अच्छे कर्म नहीं करते हैं, तो जरूर खयाल होगा इन विचारों की क्या गती हो जावेगे, ये कर्म की गती बड़ी न्यारी है, और ये कर्म करना बाप ही आकर के सिखाते हैं, कर्म, अकर्म और विकर्म की गती बाप बतलाते हैं, तो अभी तुम सिर्फ ये सिमिरन करो, कि हम साहब जादे हैं, और साहब जादे, साहब को जपें, बक्ती मार्ग में नाम जपना होता है, और यहां ग्यान मार्ग में है याद, नाम, रूप, धाम, गोण, कर्तब विको सिमिरन करने की बात है, इसमरन करने की बात है, कहेंगे मनमना भव, परन्तु माया बड़ी दुस्तर है, ऐसी दुस्तर है, जो कोई को कान से पकड़ लेती है, कैसे पकड़ती है, कान से एक बाप की बातन सुन करके, औरों औरों की बातें कान पर धर लेते हैं, सुनते हैं, बाप की बातों को एक कान से सुनते हैं, दूसरे कान से निकाल देते हैं, और औरों औरों की बात कान पर धर लेते हैं, धारन कर लेते हैं, तो कोई को माया कान से पकड़ लेती है, कोई को नाक से पकड़ती है, नाक से कैसे पकड़ती है? पुट्टे की कौन सी इंद्रिय बहुत तीखी होती है? नाक, सुंगा सांगी बहुत करता है, और इस सुंगा सांगी में तीब्रगती होने के कारणी उसको कुट्टा कहा जाता है, कामी कुट्टा, तो कोई कोई ऐसे होते हैं, जो दूसरों की कमियों को, दूसरों की दुरगंदों को बड़े प्यार से सुंगते हैं, ये ऐसा करता है, वो वैसा करता है, देखें ये कैसा करता है, इन्हीं बातों में सारी ग्रण सक्ती लगी रहती है, तो कोई को नाक से पकड़ती है, ऐसा पकड़ती है, जो घूसा गहरा लगाए देती है, उन प्रिंस प्रिंसिस को इतनी खुशी नहीं होती है, जितनी तुम बच्चों को खुशी होती है, वो दुनियावी प्रिंस प्रिंसिस जो होते है, वो तो अलपकाल के होते हैं, और तुम तो 21 जन्म प्रिंस प्रिंसेज बनते हो तुमको लाटरी बहुत बड़ी मिलती है परंत तुमारे में भी कोई कोई है जो स्रीमत के विपरीत कर्म करके लाटरी को लात मार देते है नहीं तो खुशी का पारा बहुत भारी चड़ना चाहिए हम साहब जादे हैं फिर भविश्य में हम साजादे साजादियां बनेंगे अगर अपने कर्मों पर खबरदारी रखेंगे तो कोई भी पाप का कर्म नहीं करना है एम आब्यक तो है कि हमें यह बनने वाले हैं क्या यह बनने वाले हैं मने क्या हम वह बनने वाले हैं जिनके उपर कोई भी दुनिया में उंगली नहीं उठाए सका 35 करोड देवताओं के उपर उंगली उठाई गई है साब देवताओं की गलानी की गई है ब्रह्मा की गलानी की गई शंकर की गलानी की गई परंतु लक्षमी नारेन की कोई गलानी नहीं हुई है तो बुद्धी में सदाय दिये रहना चाहिए हैं मापजक्त कि हम यह लक्षमी नारेन बनने वाले हैं जिन्होंने ऐसा कोई गलानी का काम नहीं किया जो कोई इनके उपर उंगली उठाए सके परंपिता परमात्मा है नई दुनिया रचने वाला तो हम बच्चे भी जरूर नई दुनिया के मालिक होने चाहिए यह तो बहुत सहज बात है परंतु पत्थर बुद्धी होने के कारण इतनी सहज बात के उपर भी बुद्धी ठिकाए नहीं सकते हैं कहां न कहां बुद्धी भटक जाती है बुद्धी को पक्का पक्का ठिकाना मिलता ही नहीं नहीं को समझना चाहिए हम उनके बच्चे हैं जिनके साथ हमें उच ते उच धाम में बापस जाना है ये तो दुनिया बहुत नीची है बहुत गंदी दुनिया है और हमको जाना कहां है हमको जाना है उच ते उच पवित्र धहम में तो ऐसा उच ते उच जाने के लिए बाप हमको बहुत हलका बनाते हैं फूल कितना हलका होता है फूल समाना हमारी बुद्धी बन जाती है बड़े ते बड़ा फूल बनाते हैं किसको जो काटे जैसे होते हैं उनको फूल बनाते है बड़े ते बड़े फूल का नाम क्या है कमल का फूल कमल के फूल के समान हमारी practical जिंदिगी बनाई देते हैं माया फिर नाक से पकड़ लेती है जब माया नाक से पकड़ती है तो पूरा ही काटा बनाई देती है छोड़ती ही नहीं है तो देखो ये तुम बच्चों का युद्ध का मैदान है तुमारी माया के साथ युद्ध है तुम दे ही अभिमानी हो तो बाप को याद करते हो और दे अभिमानी बन पड़ते हो तो माया पकड लेती है तो आत्मा अभिमानी बनने का पुर्शार्थ करते रहो सोचना चाहिए हम क्या बनने के लिए आए है ये खुशी रहनी चाहिए कि हम साहब जादे और साहब जादिया है ऐसा साहब जादा और साहब जादी दुनिया में और कोई हो नहीं सकता बाप खुद कहते हैं मैं तुमको साहब जादे और साहब जादिया बनाने के लिए आया हूँ ऐसे नहीं कि ब्रह्मा के तन में सिर्फ पढ़ाई पढ़ाने के लिए आया हूँ मुरली चलाने के लिए आया हूँ मुरली चला के चला जाओंगा नहीं किसलिए आया हूँ तुमको साहब जादे साहब जादिया बनाने के लिए आया हूँ फिर तुम प्रिंस प्रिंसिस बन जावेंगे सो भी बिश्व के साहब जादे बनेंगे छोटे मोटे साह के जादे नहीं बनेंगे नाम यह पड़ता है साह जहाँ जहाँ मने सारी दुनिया सारी दुनिया का जो शाह बनता है कौन नारेन उस विश्व के मालिक के तुम बालक बनते हो यह लक्षि मिनारेन विश्व के मालिक है न ऐसा तुमको भी बनना है और तुम थे भी फिर दीरे दीरे सीड़ी नीचे नीचे उतरते आये हो यह कितनी सहज बाते हैं समझने की विप्रीत कर्म करने से पदब्रस्ट हो जावेगा यह बात याद करते रहो कि बाप जो स्रीमत देते हैं उस स्रीमत के अनकूल हम कर्म करते रहेंगे तो पद उंचा होता जावेगा माया की मतपर या प्रभाव में आकर के विप्रीत कर्म करेंगे तो पद ब्रस्ट हो जावेगा कोई भी विकर्म न करो यह समझना तो बहुत सहज बात है बाप कहते हैं आती सहज रीत मैं तुमको बैगर से प्रिंस बनाता हूँ इस समय तुम बाप के बच्चे हो बाप गरीब निवाज बन करके आया हुआ है साउकारों को बैगर टू प्रिंस नहीं बनाता है जो गरीब होते हैं बैगर होते हैं ऐसे बैगर से को मैं प्रिंस बनाता हूँ तुमारे दिल में ये बात है कि हम ना नर से ना रहन बनने आए हैं तो जरूर पहले साहब जादे और साहब जादियां बनना पड़े पिर ये साहजादे और साहजादियां बनेंगे तुमारा एम आपजेक्ट भी ये हैं तो बुद्धी में रहना चाहिए कि हम पाई पैसे की प्रजा बनने के लिए यहां नहीं आए हैं प्रजा वो बनते हैं जो औरों औरों से प्रभावित होते रहते हैं प्रभावित माना ही प्रजाद हम तो सिर्फ बाप की बातों से प्रभावित होते हैं बाप के अलाबा और कोई की बातों का हमारे उपर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है अगर औरों की बातों से प्रहवित होते रहेंगे तो हम राजा नहीं बनेंगे क्यों? क्योंकि राजा बनाने वाला, राजयोग सिखाने वाला एक ही बाप है और दुनिया में उंचे ते उंचा कोई भी धरम पिता जिसने राजाई सिखाई हो सब दास दासी बनाते हैं अपने अंडर में चलाते हैं बाप तो कहते हैं मैं तुमारा ओबिडेंट सर्वेंट बन करके आया हुआ हूँ और तुमको राजा महराजा बना के जाता हूँ मैं तो नहीं बनता हूँ ऐसा निश्कामी और दुनिया में कोई भी हो यह नहीं सकता फिर भी बाबा देखते हैं कि बच्चों की अवस्था ऐसी है, चलन ऐसी है कि माया अच्छी रीट से नाकान से पकड़ लेती है और नम्मर बार पुर्शार्थ अनुसार पकड़ती है बाबा को सभी बच्चों के लिए एक बात नहीं कहते हैं क्योंकि सब बच्चे एक जैसे पुर्शार्थी नहीं है बाप जानते हैं मैं तो कल्प कल्प आता हूँ यह लक्षमीनार्ण जैसा बनाने के लिए वो बेहद का बाप सभी का फादर है और हम सभी बरदस है तो जरूर हम साहब जादे और साहब जादियां है बाप दोरा हम साहजादे साहजादियां बनेंगे और कल्प कल्प बनते रहेंगे कितना सहज है परंतु माया इतनी सहग बात के उपर भी निश्चे पक्का नहीं होने देती ये युद्ध का मैदान तो अंत तक चलेगा जब तक बिनाश हो और जब तक तुम माया पर जीत पहनो तब तक ये युद्ध चलता ही रहेगा इस समय तुमारा मरतबा बहुत उंचा है इस समय मने? इस परसौत्तम संगम युग में तुमारा मरतबा जितना उंचा बनता है उतना उंचा मरतबा और दुनिया में किसी भी जनम में नहीं बनता जैसे आस्मान के सितारे होते हैं कितनी उंचा ही पर चमकते हैं वो हैं आस्मान के सितारे और तुम बनते हो धर्ती के सितारे जो बिनास के टाइम पर महा बिनास के समय सारी दुनिये के बीच साथ की आँखों में इतने उंचे हो करके चमकते हो तुमारी चमक ज्यान की चमक है ज्यान की लाइट मारते हो सारी दुनिया तुमको बहुत उंच समस्ती है तो अपनी उंचाई को कब भूलना नहीं चाहिए बाबा बताते हैं कि अभी तो इस दुनिया में उंचे उंचे धंदे करने वालों का मरतबा बहुत है उंचे उंचे पदमान मरतबा कुर्सियों पर बैठने वालों का मरतबा बहुत है धंदा दोरी वालों का मरतबा बहुत है पैसे वालों का मरतबा बहुत है लेकिन अभी थोड़े समय में ही ऐसा टाइम आने वाला है कि साब धंदों में होगा नुकसान सब धंदे चौपट हो जावेंगे एक इशरी धंदा संसार में इतना ती व्रगती से चलेगा जो सब को आश्चरी हो जावेगा और कोई भी धंदा अब चलने वाला नहीं है देखने में भी आता है कि और और धंदे चौपट होते जा रहे है खास भारत में तो ऐसा हो रहा है बाबा ऐसे नहीं कहते हैं अपने घर गरस्त में न रहो घर गरस्त में भले रहो लेकिन मन मना भवो करके रहो अपने बाप को याद करते रहेंगे तो तुम नर से नारेन बन जावेंगे तीन अगस्तर सट्की वाने का दूसर अपिर और बाप को याद करना ये कोई कठे नहीं क्या ये सभी को समझाते रहो कि इश्वर हम सभी आत्माओं का बाप है देहधारी मनुश्यों का बाप नहीं है जितने भी इस दुनिया में देहधारी मनुश्य है उनका बाप कौन है देहधारी मनुश्यों का बाप है प्रजापिता और उन मनुश्यों में रहने वाली जो आत्मा है उना आतमाओं का बाप है, परमपिता, परमात्मा सिव जिसे ईश्वर कहा जाता है। किसलिए कहा गयाता है इश्वर्ट क्योंकि वो इश्वत्व अर्थात शाषन करने वाला है और मुसल्मानों की तरह तलवार के जोर से शाषन करने वाला नहीं है किस्चियन्स की तरह लोभ में लेकर के शाषन करने वाला नहीं है चंटई चालाकी से शाषन करने वाला नहीं है एक-एक के दिलों पर राजी करने वाला है दिलवारा बाप है सभी आत्मों के उपर दिल पर शाषन करता है तो शाषन करने वालों में वर अर्थात सेष्ट कहा जाता है और हम उसी बाप के बच्चे हैं तो जरूर हम विश्य के मालिक होने चाहिए वो एक ही बाप है जो नई दुनिया रचने वाला है प्यार का सागर कहा जाता है किसलिए नई दुनिया रचने वाला है सारे विश्य के उपर शाषन करने वाला है और सारे विश्यो का मालिक बनाने वाला है नहीं तो जोर जबरदस्ती से दुनिया में कोई भी हिटिलर, नेपोलियन अथवा कोई भी सेक्षपियर साशन नहीं कर सका है क्योंकि उन्होंने हिंसा के आधार पर साशन करना चाहा और बाप आकर हम बच्चों को भी आहिंसक बनाते हैं डबल आहिंसक बनाते हैं इस थूले इंसा भी नहीं करने देते और सुक्ष में इंसा भी नहीं करने देते तब नई दुनिया बनती है ये पुरानी दुनिया को रावण की दुनिया कहा जाता है ये रुराने वालों की दुनिया है सारे विश्व के उपर राज्य करने की आकांच्छा करने वाले आतताई रावण है हिंसा के आदार पर कितने बीवी बाल बच्चों को यतीम बनाए देते है बाप आते हैं तो ऐसी हिंसा को नेश्ट नाबूद कर देते हैं धाई जार साल के लिए कितना अच्छा समझाते हैं तो नई दुनिया में तुमारा बहुत भारी पद बनने वाला है अगर अपने घाटे और फायदे का पोता मिल नहीं रखेंगे तो फेल हो जावेंगे माया ऐसी है जो तुमको फेल कराई देगी और बहुत अंको फेल करती रहती है ऐसी ये माया की युद्ध चलती ही रहती है कहते हैं ना असरों और देवताओं की युद्ध लगी वास्तब में असरों होते हैं दुआ पर कलयुग में और देवताइं होते हैं सत्युगत एका में तो युद्ध कैसे लगेगी ये तो हो नहीं सकता बास्तम में ये संगम युग की बाते हैं अभी चेहरे तैयार हो रहे हैं जो श्रीमत पर चलने वाले हैं उनके देवताई चेहरे तैयार हो रहे हैं और जो स्रीमत का उलंगन करने वाले हैं विपरीत चलने वाले हैं उनकी आशुरी चलन उनके आशुरी चहरे तयार कर देती है तो कहा जाता है आशुरी संप्रदाय और ईश्वरिय संप्रदाय इश्वरिय संप्रदाय को कहेंगे साहब जादे ये बाप तुम्हारा सच्चा सहब है ना तुम बच्चों को भी अंदर बाहर साफ रहना चाहिए साफ दिल तो मुराद हासिल होगी दुर बुद्धी नहीं वननी चाहिए को बुद्धी बनने से पदमान मर्तवा नहीं दुनिया में नस्चो हो जावेगा अभी तुम्हारा सदैव खुशी का पारा चड़ा रहना चाहिए फकुर में रहो हम किसके बच्चे हैं बाप जब समझाते हैं तब तो नस्चा चरता है फिर जब बाहर की दुनिया में जाते हैं तो बूल याते हैं जैसे कोई शराबी होते हैं शराबी भी जब शराब पीते हैं तो उनका नस्चा बहुत चड़ जाता है तो मारा भी ऐसे होता है बाप के सामने बैठते हो तो नस्चा चर जाता है और बाहर की दुनिया में जाते हो तो नस्चा उतर जाता है बच्चे समझते हैं जो बच्चे हैं वो समझते हैं कि हमारे जैसा साहुकार तो दुनिया में कोई भी नहीं है क्यों हम बैगर हैं तो साहुकार कैसे हो गए बैगर हैं दुनियावी धन के हिसाब से जो दुनियावी धन आज है और कल नहीं रहेगा और धनवान किसे साब से हैं साहुकार हम किसे साब से हैं हमारे जैसा साहुकार दुनिया में कोई भी नहीं है जो बेहद का दन है ग्यान रतन वो बेहद के ग्यान रतन हम धारन करते हैं दुनिया में इन रतनों को कोई भी नहीं धारन कर रहा है किसी को परवाह नहीं है इन ग्यान रतनों को धार्न करने की और हमने धार्न किया है क्योंकि हम जानते हैं कि यही ग्यान रतन अब थोड़े ही समय के अंदर इस थूल रतन बनने वाले हैं कैसे बन जावेंगे जो दुनियावी धन्दे से दुनियावी धन इकठ्था कर रहे हैं वो सब धन्दे चौपट होने वाले हैं और हम इश्वरी धन्दा करने वाले ब्रहमन ज्यान रतन इकठ्थे कर रहे हैं जो विनास के टाइम पर हर धर्म की मनुश्यात्मे इसुरिय ज्ञान के उपीछे पागल हो करके दोड़ेंगे। पूरा पस्चे मुत्तर दक्षन चहुद सिकाल फिर है। जब ऐसी स्टेज होगी तब ज्ञान का बूल बाला हो जावेगा। तो बोला, बाप तुमको ये अम्रत का प्याला पिलाते हैं। इस समय तुम जैसे के स्वर्ग में बैठे हो। बाहर निकलने से माया के राजी में चली जाते हैं। बाप तुमको ग्यान और योग का नशा चढ़ाते हैं। परंत यहां से उठकर बाहर जाने से विरबूल जाते हैं। साहब के सनमुक रहते हैं। तो भी कोई-कोई ऐसे हैं जिनको नशा ही नहीं चलता। अवस्था बनती ही नहीं। पाप कर्मों का बोजह इतना चढ़ाय कर रखते हैं। कि बाप के सामने आने पर उनको बाप ही नहीं दिखाई देता। यहां तो आते ही हो इसलिए कि साहब के सनमुक जावें। जाकर के महावाकी सुने। साहब कैसे बैठ करके बच्चों को समझाते हैं। वो देख करके खुशी का पारा चड़ जाना चाहिए। बाहर में जाते हैं। तो मित्र सम्मंदियादी का संग ऐसा लगता है। जैसे के आसुनों के संग में चली जाते हैं। तो समझना चाहिए। तुम सावजादों के अंदर कितनी फजीलत होनी चाहिए। कितनी दिल में सफाई होनी चाहिए। अगर साफ दिलो करके नहीं रहेंगे, तो मुफ्त में सजा खावेंगे। और जितनी जास्ती सजा खावेंगे, उतना पदब्रस्ट हो जावेगा बाप अंदर में देख बड़ा हर्शित होते हैं यह साहब जादे बच्चे आए हैं राम सीता तो सेकेंड ग्रेड में है तुमको ओन के राजी में थोड़े ही जाना चाहिए रेता में नहीं जाना चाहिए जाना चाहिए यह नहीं नहीं जाना चाहिए लेकिन सत्युक में जितने भी साहजादे साहजादियां बनेंगे या प्रजा बनेंगे वो तुमको जावेंगे या नहीं जावेंगे जावेंगे लेकिन लक्ष दिया है कि जो सत्युक में जावेंगे वो आतोमेटिक नीचे गिरेंगे, उसके लिए कोई पुर्षार्थ करने की दरकार नहीं है, तो पुर्षार्थ क्या करना है? पुर्शार्थ करना है सत्युग में जाकर के हम उच्पतपाबे क्योंकि सत्युग में सूरिवंसी होते हैं और त्रेता में चंद्रवंसी होते हैं अभी तुम सिव की संतान हो और सत्युग में तुम दैवी संतान बनेंगे तो ग्रेड उंचा होगा या नीचा हो जावेगा सत्युग में दैवी संतान देवताओं की संतान होगे और अभी तुम सिवकी संतान बनते हो तो कौनसा ग्रेड उंचा है सिवकी संतान है ब्राह्मन और ब्राह्मन होते हैं चोटी के तो उंचिते उंची स्टेश तुमारी अभी है तुम सुर्य अंसी साहज आदे बनते हो डिरेक्ट ग्यान सुर्य तुमारे उपर सरपरस्त है अभी तुम नमरवार महारती हो गोडे सवार, प्यादे भी है महारतियों को जरूर ऐसी अवस्ता होनी चाहिए ऐसे कि बाप समझाते है साहज आदों को कितनी कुशी होनी चाहिए कि बाप द्वारा हम बविश्य के लिए कितना उंच पद पाते है अभी तुम सिव की संतान, फिर दैवी संतान तो यहाँ की राइल्टी तुमारी फिर वहाँ भी चलती रहेगी बाप ही आकर के पत्थर बुद्धी से तुमको पारस बुद्धी बनाते है तुम बच्चे बाप से प्रतिग्या करते हो बाबा हम जरूर स्वरक के साहजादे साहजादियां बनेंगे हम सेकेंड थर्ड क्लास के नहीं मनेंगे त्रेता को भी सेकेंड क्लास कहेंगे परम तुमारी चलन देखते हैं, तु बंडर लगता है तब सोचते हैं के हो माया, तुम कितनी जबरदस्त हो, अच्छे-च्छे first-class बच्चे नाक से पकड़ लेती हो, जैसी-जैसी अबस्ता है, ऐसे-ऐसे उनको माया लग जाती है, रुस्तम से माया भी रुस्तम होकर के लड़ती है बच्छे आते हैं समझते हैं साहब के सनमुको जावें तो बविश्य नई दुनिया के साहजादे बनेंगे तुम पढ़ते ही हो नई दुनिया के लिए और ऐसा ही कोई पार साला नहीं है जहां तुम ऐसी पढ़ाई पढ़ते हो तुम आमरपुरी सिवाले के लिए पढ़ते हो अभी तुम पुर्शोत्तम संगम युग पर हो ये योग कल्यानकारी योग है तुम बच्चे भी कल्यानकारी पाट बजाने वाले हो कई बच्चे अपना कल्यान करने के बदले अकल्यान करके नीचे गिर पड़ते हैं परंथो एक बाप फिर भी उनको अपना सहाजादा कहलाते हैं बार-बार बुलाते हैं कहते हैं बच्चे स्वर्ग में तो तुम जरूर आवेंगे क्योंकि एक बार भी बाप के सनमुखाए तो स्वर्ग में जरूर आवेंगे एक दिन आया कुछ समझा आ करके दिल से एक बार बाबा कहा तो भी वो स्वर्ग में आ जावेंगे हर एक अपने दिल से पूछे हम कहां तक अपनी दिल साफ करके बाप के साथ बैठे है नहीं तो अपने उपर तरस खाना चाहिए बाबा तो फिर भी बच्चों के लिए रहम दिल है जब बच्चे भी अपन पर रहम करें तब ना बाप तो स्रीमत देंगे कहेंगे तुम ये भूलें बार-बार क्यों करते हो गर में रहते हुए भी तुम समझ सकते हो साथ के बच्चे होंगे तो विकारी काम नहीं कर सकते हो बाप कर्म आ कर्म विकर्म पर कितना समझाते है तुम अई भी पुरसोत्तम संगम युग पर हो कल्यूगी मनुश्य जो कर्म करते हैं वो तो सभी पाप कर्म करते हैं क्यों? उन्नी कर्म नहीं करते क्योंकि उन्हों को कर्म की गती का पता ही नहीं है कर्म क्या होता है? और विपरीत कर्म क्या होता है? पाप क्या होता है पुन्य क्या होता है दुनिया ये बात जानती ही नहीं बाप आकर के बतलाते हैं कि मैं जो रास्ता बताता हूँ उस रास्ते पर चलने वाले पुन्य आत्मा बनते हैं और मैं जो रास्ता बताता हूँ उसके विपरीद चलने वाले पाप आत्मा बन पड़ते हैं ब्रस्ताचारी बन पड़ते हैं ब्रस्ताचारी बनुश्य कैसे करम करेंगे ब्रस्टाचारी बनुष्य ब्रस्टाचारी बनुष्य ब्रस्टाचान करने वाले करम ही करेंगे सेष्टाचारी देवताएं सेष्ट करम ही करते हैं परन्तु सेष्ट करम तुम अभी संगम युगपर करते हो सत्युगु में जब तुम देवता बनेंगे तो चाहे सेष्ट कर्म करेंगे तो भी उन कर्मों का कोई प्रभाव नहीं होगा कर्म अकर्म हो जावेगा एक तो तुम विकारी बनते हो दूसरे फिर मेरी गलानी करते हो तो ये डबल पाप का बूजह चड़ जाता है विकारी कर्म करने वाले की बुद्धी विक्रत हो जाती है और जब बुद्धी विकारी बन जाती है तो वाचा भी विकारी बन जाती है कर्मिंद्रिया तो विकारी कर्म करती ही है परंत वाचा विकारी होने से बाप की गलानिंग करने कर लग पड़ते हैं तो कितना आपकार करते आई हो ड्रामा अनुसार और कितनी कच्ची कच्ची गाली बाप को तुमने दी है देवताओं को भी गालियां देते हो इसके लिए कहा जाता है यदा, यदा ही धर्मस्य जब जब धर्म की गलानी हुई है तब तब मैं आता हूँ और धर्म की गलानी होती ही है कल्यू के अंदर जबकि तुम बाप को पहचान करके बाप को भूल जाते हो औरों औरों की बातें सुनने लग पड़ते हो बाप की बातों पर ध्यान नहीं देते तो ऐसे बिकर्म हो पड़ते हैं बाप का बन करके फिर बिकर्म करेंगे तो तुमारा सौगोना दंड बढ़ता जावेगा फिर उन्नती नहीं हो सकेगी और बुद्धी ऐसी बतित बन जावेगी जो तुम्हें याद भी एक्यूरेट नहीं कर सकेगे माया याद करने नहीं देती है माया खुद समझती है ये पुन्नी करने के लाइक नहीं है क्रिमनल खयालात देख करके माया भी अटेक करती है बच्चोंने देखा होगा जिनको बहुत टेंशन रहता है उन टेंशन करने वालों में ही भूत प्रेत प्रेवेश कर जाते है ये भूत प्रेतानी आत्में भी माया का रूप है तीन अगस्त अर्शट की वानी का तीसर पे तो जो लाइक नहीं है नालाइक है उनको कहेंगे आशुरी रावन संप्रदाए कि तू कहते भी हैं राक्षस राजे बाकी ऐसे नहीं है कि कोई आशुरों और देवताओं की युद्ध हुई नहीं जो देवता बनने वाली आत्में है और जो द्वापर कल्युग में परमधाम से उतर कर बार बार आशुर बनते हैं और देवताओं को अपने प्रभाव में ले लेते हैं कनवर्ट कर लेते हैं ऐसे आशुर संगम युग में बाप के सनमुखा करके पार्ट जब बजाते हैं तब उनकी युद्ध चलते हैं जो माया भी हैं वो माया की ओर लेते हैं रावन का पक्षे लेते हैं और जो राम संप्रदाय के हैं देवता बनने वाले हैं वो राम का पक्षे लेते हैं तो इस समय की युद्ध की बात है इस समय कोई तो वाइब्रेशन बनाते हैं कोई वाइब्रेशन को बिगाड़ते हैं कोई बिविचारी वाइब्रेशन बनाते हैं, कोई अब बिविचारी बनाते हैं, कोई बाप के उपर निष्चे बिठाते हैं, और कोई बाप के उपर निष्चे उखार देते हैं, कोई थमाने वाले हैं, कोई भगाने वाले हैं, माया है भगाने वाले, और तुम बच्चे हो थमाने बाले तो ये आसरों की और देवताओं की युद्ध है देवताओं होते हैं नई दुनिया के और आसर कल्यूग पुरानी दुनिया के क्या आसरों का राजी होता है कल्यूग पुरानी दुनिया में और देवात्मों का राजी होता है नई दुनिया में तो समझ सकते हो, उनकी लडाई फिर कैसे होती है उनने तो भक्ति मार्ग में सत्युगत रेता सेश्ठ युगों में भी लडाई दिखाई दिये द्वापर में महाबारत युद्ध दिखाई दिये है लेकिन वास्तम में ये लडाई कहां की यादगार है अभी संगम्युग में देवात में और आशरों का पक्छ लेने वाली आत में दोनों ही कठी होती है तो देखो सास्त्रों में कितना किचड़ा भर दिया है और और सभी धर्मों के सास्त्र फिर भी ठीक हैं ये तो मनुशियों ने बैट बनाई है अभी बाप जो राजयोग सिखलाते हैं वो राजयोग की बात हैं तो प्राय हलोप हो जाती है इन बारतवासियों के ही जूट शास्त्र जूटे है तो अपनको हिंदू कह दिया है उनको पताई नहीं है कि हमारा धर्म कब स्थापन हुआ और किस ने स्थापन किया है कभी कहते हैं राम ने कभी कहते हैं कर्ष्म ने कभी क्या बोलते हैं बाप बतलाते हैं कि पांच हजार वर्स की बात है ड्रामा नुसार फिर भी ऐसे भक्तिमार के सास्त्र बनावेंगे जब सास्त्र बनावेंगे तो सच्च की रत्ती भी नहीं रहेगे जूट ही जूट ईश्वर बाप को तो उड़ाई ही देते हैं गीता का भगवान ही जूटा कर दिया तो जूट माना जूट, सच्च की रत्ती नहीं बाप जो सच्च खंड स्थापन करते हैं उसमें सच ही सच होता है क्या सच्चा होता है और रावन जो जूट राजी स्थापन करते हैं जूट खंड बनाते हैं उसमें जूट ही जूट होता है क्या जूट होता है। राम जो नई दुनिया इस्थापन करते हैं। साब की बुद्धी में होता है कि हम जोति बिंदु आत्म हैं। यह है सची बात। और रावन जो राम राज रावन राजी स्थापन करते हैं। उसकी साथ की बुद्धी में बैठ जाता है कि हम दे हैं, देवान में आते हैं, दे के जो बाप हैं, धरम पिताएं हैं, उनका वर्चा सो हो जाता है, फिर भी जो सब मुनुष्य मात्र का बाप है, जिसमें स्यो बाप आते हैं, बो फिर भी लोप हो जाता है, तो जूट ही जूट अभी तुम बने हो इश्वर ये संप्रदा है ये बात कब भूलो नहीं अच्छे अच्छे बच्चों को कब भी भूलना नहीं चाहिए कि इश्वर कौन है अर्जुन और भील का मिसाल भी है बील अर्जुन से भी तीखा हो गया बार में रहने वाले ने तीर पूरा चट कर लिया यहां भी ऐसे होता है जो अंदर में रहने वाले हैं उनके लिए बाप कहते हैं अंदर में रहने वाले रह जावेंगे और बार वाले ले जावेंगे देशिक में भी ऐसे हुआ बेशिक ज्यान लिया बेशिक ज्यान लेने वालों में भी दो बर्ग थे एक अंदर वाले जो सरेंडर बुद्धी हो करके रह रही थे समर्पित हो करके अंदर ही रहे पड़े थे बाप के घर में रहे पड़े थे प्रैक्टिकल जीवन में दूसरे वो थे जो घरगस्त के कीचण में रहते थे और बाप के घरों में यदा कदा या रोज क्लास करने के लिए आते थे तो बाहर वाले भी पड़ने वाले थे और अंदर रह करके भी पड़ने वाले थे उने के लिए भी ये वाक्य लागू हुआ अंदर वाले रह जावेंगे और बाहर वाले ले जावेंगे क्या ले जावेंगे? और क्या ले गए? 76 से जो बारवाले थे घर रस्त की कीचण में रह करके पड़ाई पड़ रहे थे, वो क्या ले गए? इश्वरी ग्यान के तंत को पूरा चट कर लिया, इश्वर बाप को पहचान लिया, और अंदर वाले जो बाप था, उसको भूल गए, और मा को बुद्धी से पकड़ लिया, वास्तम में, माता का सुरूप होता है, प्रिकिटि का सुरूप, पांच तक्तों का सुरूप, और बाप होता है बीज, अगर बाप को नहीं पहचाना तो कुछ भी नहीं पहचाना, अभी भी एडवांस में ऐसा ही होने वाला है, जो अंदर वाले हैं वो बहुत हैं ऐसे जो पढ़ाई पूरी अच्छे रीते नहीं पड़ते रह जावेंगे और बाहर वाले माने जो विजय माला है चंदरवंसे से आने वाली है बाहर रहने वाली है ज्ञानसूर से डारेक्ट पढ़ाई पढ़ने वाले नहीं है वो आत्में ले जावेंगी क्या ले जावेंगी क्या ले जावेंगी अरे विजय माला के मनके लक्षिमी पद पालेंगे और उद्रमाला के मनके लक्षिमी पद नहीं पाई सकेंगे क्यों नहीं पाई सकेंगे क्योंकि ग्लानी करने के कारण जगदंबा की भुजाएं बन पड़ेंगे जगदंबा महाकाली बनती है महाकाली की भुजाएं बनेंगे तो लक्षिमी कहे जाएंगे महागौरी के पार्टधारी कहे जावेंगे या महाकाली के पार्टधारी कहे जावेंगे क्या कहे जावेंगे महाकाली के पार्टधारी कहे जावेंगे आभी भी बाप समझाते है कि जो समर्पित होकर चल रहे हैं उनको 16 घंटे ही शुरिये सेवा में लगे रहना चाहिए और जो समर्पित होकर नहीं चल रहे हैं वो सिर्फ 8 घंटे ही शुरिये सेवा करें तो भी बैलेंस बराबर हो जावेगा तो बोला बाहर में रहने वालों ने पूरा तीर चट कर लिया बाप कहते हैं घर में रहने वाले इतना उठाए नहीं सकते हैं जितना बाहर वाले ले जावेंगे अब बाहर वाले किसको कहा जो उठा ले जावेंगे बाहर वाले वो चंद्रवनसी जो चंद्रवन की रहवरी में पले हैं पवित्रता का वातावन जनों ने धारन किया है उन की तरफ इसारा है ऐसे नहीं कि सभी बाहर वाले ले जावेंगे नहीं ऐसे ही अंदर वालों का भी हिसाब है सभी अंदर वाले एक जैसे नहीं होते हैं कोई अच्छे पुर्शार्थी भी हैं और कोई संसार को दिखाने के लिए कागज पर लिख कर देते हैं कि हम समर्पित हैं सम मने संपोन अरपित मने अरपन में जीवन है परन्तु दिल एक दूसरे में फसाई देते हैं एक दूसरे की बात मनने लग पड़ते हैं बाप की बातों को लात मार देते हैं तो बोला अंदर वाले रह जावेंगे और बाहर वाले ले जावेंगे माया बुद्धी को एक दम चट कर देती हैं अभी बाप कहते हैं कि मैं आया हुआ हूँ ऐसे नहीं कि आकर के चला गया ब्रह्मा कितने में आया मुरली चला के चला गया नहीं शिव बाबा आया है तब तो यजयनती यादगार मनाते हैं बाप कहते हैं मेरा जन्मा लवक है इस लोक में जैसा जन्मा माना जाता है वैसा मेरा जन्म नहीं है मना लोक में तो बच्चा पहले गर्व में रहता है गुपत होता है फिर बाहर में प्रतक्ष होता है वो तो हद की बात हो गई उसको जन्म दिन मनाना कहते हैं लेकिन ये है बेहद का जन्म कैसे? बाप पहले गुपत हो करके पार्ट बजाते है ऐसा गुपत पार्ट बजाते है कि कोई को भी पता नहीं чलता, पत्ता निश्चे नहीं होता कि बाप आया हुआ है आज निश्चे करते हैं, कल निश्चे उख़ड़ जाता है तो निश्चे बुद्धी जीने वाला कहें या घड़ी-घड़ी मरने वाला कहें क्या कहें, गड़ी-गड़ी जीते हैं, घड़ी-गड़ी मरते हैं, तो मृत्टि लोक में हैं या अमरलोक में हैं, मृत्टि लोक में हैं, फिर ऐसा भी टाइम आता है, कि एक एक बच्चा अमरनाथ का अमर बच्चा कहा जाता है निच्छे बुद्धी बन जाते हैं पके दुनिया हिलाना चाहे तो भी हिलते नहीं ऐसे अमरनाथ के जो बच्चे बनते हैं वो फिर कहते हैं, निश्य बुद्धी विजय थे, विजय ही बन जाते हैं, नई दुनिया का जो सुख है, वो प्राप्त करते हैं, तो मेरा जन्म अलवकी कह है, तो बच्चों का जन्म भी अलवकी कह है, बच्चे भी संसार में प्रत्यक्ष हो जाते हैं, चौरासी जन्मों में जो सेष्ट ते सेष्ट जन्म है, जो सास्त्रों में बहुत प्रसिद्ध्य है, वो हर बच्चे का जन्म प्रत्यक्ष हो जाता है, और बच्चा पहचानता है कि मेरा ये पार्ट है दूसरी आत्में भी पहचानती है कि इसका ये पार्ट है इसको कहेंगे आलोकिक जन्म तो किसका आलोकिक जन्म है किसका आलोकिक जन्म है तुम बच्चे माना जो बाप को पहचानते हैं उनका अलोकिक जन्म, जो नहीं पहचानते हैं, उनका अलोकिक जन्म, उनका अलोकिक जन्म, ओम सांदेव